Hey guys, this is Dr. Priyanka Singla and welcome back to my YouTube channel. ठंड के मौसम में वायरल का होना बहुत कॉमन है, जैसे सर्दी, जुकाम, बुखार का होना बहुत कॉमन है। बार बार हमें फ्लू हो जाता है, वायरल हो जाता है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे वो कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो वायरल में बहुत अच्छा काम करेंगी, जो सर्दी में, जुकाम में, बुखार में बहुत अच्छा काम करेंगी, बहुत इफ़ेक्टिव रहेंगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं, अगर आपको ठंड लगने से cold बहुत जल्दी हो जाता है, यानी आपको थोड़ी सी भी ठंड लगती है और जुकाम बहुत जल्दी हो जाता है, छींकें बहुत ज़्यादा रहती हैं, जिसकी वजह से सर में दर्द भी रहता है। अगर थोड़ा सा भी ठंड लगने की वजह से cold हो जाता है, जुकाम होने लगता है, छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं और सर में दर्द रहता है, आपको ऐसे चेस्ट में पेन रहता है, सांस लेने में थोड़ी दिक्कत आती है, तो उस केस में आपको एलियम सीपा लेनी है। होम्योपैथिक मेडिसिन है एलियम सीपा। एलियम सीपा 30 की पोटेंसी में लीजिएगा, दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम, 3-3 बूंद जीभ के ऊपर लेना आपको। जो आपको बार-बार cold हो जाता है ठंड आते ही, थोड़ी सी ठंडी हवाओं के लगने से, वो आपका इतना फ्रीक्वेंटली cold नहीं होगा। वहीं बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं जो कंप्लेन करते हैं कि उन्हें ठंड के मौसम में सूखी खांसी रहती है, जैसे ही ठंड आती है उन्हें खांसी स्टार्ट हो जाती है और पूरा ठंड के सीज़न तक उन्हें खांसी रहती है। अगर आपको सूखी खांसी रहती है, साथ में गले में दर्द है, चेस्ट में पेन रहता है, जिसकी वजह से पेशेंट को घबराहट भी रहती है। अगर आपको ये सारे सिम्टम्स मिलते हैं कि ठंड आते ही खांसी आपको शुरू हो जाती है, सूखी खांसी रहती है, उस केस में आपको एकोनाइट नेपेलस लेनी है। एकोनाइट आप 30 की पोटेंसी में लीजिएगा, दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम, 2-2 बूंद जीभ के ऊपर लेना आपको। जो आपको सूखी खांसी रहती है वो आपकी ठीक हो जाएगी। अगर आपको वायरल फ्लू रहता है, ठंड बहुत ज़्यादा लगती है, बुखार ठंड के साथ आता है, पूरी बॉडी में बहुत कपकपी बनी रहती है, पानी की प्यास बहुत ज़्यादा नहीं लगती है, टंग बहुत सूखी रहती है और पेशेंट को बहुत ज़्यादा घबराहट होती है। अगर आपको बदलते मौसम में, ठंड के मौसम में बुखार आपको ठंड के साथ में लगता है, उस केस में आपको आर्सेनिक एल्बम लेनी है। आर्सेनिक एल्बम आप 30 की पोटेंसी में लीजिएगा। आर्सेनिक एल्बम 30 दिन में 3 बार लेना, सुबह, दोपहर, शाम, 3-3 बूंद जीभ के ऊपर। जो आपको ठंड के साथ में बुखार आता है, घबराहट होती है, रेस्टलेसनेस है, वो आपकी सारी दिक्कतें ठीक हो जाएंगी। नेक्स्ट, अब हम बात करते हैं अगर वायरल फीवर बच्चों में होता है, यानी बच्चों में बहुत लंबे टाइम तक बुखार चला रहता है। बुखार में बॉडी का ऊपर वाला पार्ट बहुत गर्म रहता है, नीचे वाला पार्ट बहुत ठंडा रहता है, यानी सर बच्चे का बहुत गर्म रहेगा, हाथ पैर बच्चे के ठंडे रहेंगे। अगर बच्चों में फीवर रहता है बहुत लंबे टाइम तक, उस केस में आपको आर्निका मॉन्टेना लेनी है। आर्निका 200 की पोटेंसी में लीजिएगा। आर्निका 200 सुबह खाली पेट तीन बूंद जीभ के ऊपर देनी है। जो बच्चों में वायरल फीवर रहता है बहुत लंबे टाइम से, वो उनका ठीक हो जाएगा। अगर आपको ठंड के मौसम में खांसी जुकाम बहुत जल्दी हो जाता है, खांसी आपको बलगम वाली आती है, म्यूकस बहुत ज़्यादा निकलता है, साथ में छींकें बहुत रहती हैं, गले में इरिटेशन बहुत ज़्यादा रहती है, कुछ अटका हुआ लगता है, अगर आपको बलगम वाली खांसी रहती है, साथ में छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं, उस केस में आप स्क्वेला मैरिटिमा लीजिएगा, होम्योपैथिक मेडिसिन है। स्क्वेला आपको थर्टी की पोटेंसी में लेनी है, दिन में तीन बार, सुबह दोपहर शाम, तीन तीन बूंद जीभ के ऊपर। तो ये कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन है जो आपको वायरल में, जैसे सर्दी जुकाम बुखार, उसमें बहुत अच्छा काम करेंगी अगर आपको ठंड के मौसम में वायरल होता है तो। I hope आपको वीडियो बहुत यूज़फुल लगी हो। Thank you so much for watching the video and please subscribe to my channel.